हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं ऐसी महिलाएँ जिनके स्तनों में दूध कम बनता है या नहीं बनता है, उनके लिए कौन सा घरेलू उपाय तथा होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है। तो स्तन में दूध का बनना एक नेचुरल प्रोसेस है जो कि कई हार्मोन से नियंत्रित होता है। यानी दूध का बनना एक नेचुरल प्रोसेस है जो कि कई हार्मोन द्वारा नियंत्रित होता है। हार्मोन जब भी इम्बैलेंस होंगे तो दूध की मात्रा या तो कम बनेगी या तो नहीं बनेगी। हार्मोन के प्रभाव से गर्भावस्था के दौरान दूध नहीं बनता, जबकि डिलीवरी के बाद स्तनों में दूध बनने लगता है। दूध के बनने के लिए कई हार्मोन जिम्मेदार होते हैं। कई हार्मोन के इन्फ्लुएंस की वजह से दूध बनता है और उस तरह से बच्चे का पोषण होता है। तो दूध का बनना एक नेचुरल प्रोसेस है हार्मोन के असंतुलन के कारण। स्तनों में डिलीवरी के बाद भी दूध नहीं बनता या कम मात्रा में बनता है। तो देखिए, दूध नहीं बनना या कम मात्रा में बनना, इसका मतलब ये कि हार्मोन का जो बैलेंस है वो संतुलित नहीं है, असंतुलित हो गया है। तो दूध बनने के लिए कौन सा घरेलू उपाय किए जाएं? तो बहुत आसानी से किए जा सकने वाले तीन घरेलू उपाय बताए गए यहाँ पे। और इन तीन घरेलू उपाय में पहला उपाय इस तरह से है कि सफ़ेद जीरा, सौंफ, मिश्री तीनों को समान मात्रा में मिलाकर पीस लें। इस पाउडर का एक एक चम्मच एक कप गुनगुने दूध में मिलाकर तीन बार पिएं, सुबह, दोपहर, शाम। तो इससे स्तनों में दूध बनने लगेगा। उपाय दूसरा है, सतावर का महीन चूर्ण बना लें। लगभग 10 ग्राम सतावर का चूर्ण एक गिलास गुनगुने दूध में मिलाकर पिएं। दलिया खाएं, स्तनों में दूध की वृद्धि होगी तो स्तनों में जो दूध है वो बनने लगेगा, हार्मोन का संतुलन संतुलित हो जाएगा। तो उपाय तीसरा है, चावल और थोड़ा सा पिसा हुआ जीरा दूध में डालकर पकाएं। कुछ दिनों तक सुबह शाम लेने से स्तनों में दूध बनने लगता है और दूध खुलकर और बढ़ के आता है। तो इस तरह से एक घरेलू उपाय है। तो कोई एक घरेलू उपाय करें या दो करें, जैसे भी आपको संभव हो। और घरेलू उपाय के साथ साथ होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लें, बहुत अच्छे तरीके से काम करती है। हर एक होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है। पहली दवा है पल्सेटिला थर्टी की चार गोली रोज़ सुबह जीभ पर रखें। दूसरी दवा है लैक कैनानम थर्टी की चार गोली रोज़ शाम में जीभ पर रखें। और तीसरी दवा है अर्टिका यूरेंस क्यू की बीस बूंद एक कप गुनगुने पानी में सुबह, दोपहर, शाम लें, तीनों टाइम लें। तो पल्सेटिला थर्टी सुबह में लें, लैक कैनाइनम शाम को, और अर्टिका यूरेंस का मदर टिंचर बीस बूंद एक कप पानी मिलाकर तीन बार लीजिए।
तो इन तीनों दवाओं से और कोई एक घरेलू उपाय करने से दूध खुलकर आएगा और आसानी से बनेगा भी, और आसानी से बनेगा तो खुलकर आएगा और बच्चे का पोषण ठीक से हो पाएगा, क्योंकि बच्चे के लिए दूध एकदम संतुलित और पौष्टिक आहार है, दुनिया का सर्वश्रेष्ठ आहार माना जाता है। तो इसी तरीके के और वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स को भी शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।